अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा तो थैंक्स पर जरूर क्लिक करें और अपना प्यार भेजिए सेरी को फोन करता हूँ नहीं, नहीं, कहीं दोगों को पता चलिए तो मुझे माड़ा लेंगे आपको प्यार लेजिए यार लेजिए यार लेजिए यार लेजिए यार लेजिए वरना यह लोग मुझे नहीं चोड़ेंगे मिस्टर हेमंद कल शाम साथ बजे से दस बजे के बीच कहा पे तया आप साथ से दस के बीच मेरे दोस्त की जनम दिन की पार्टी थी उसी में गया था वह पार्टी में और यह दोस्त कौन सा था? क्या नाम असका? यह देवेंद्र देवेंद्र, देवेंद्र है इसमें देवेंद्र? देवेंद्र, यह सहीं देवेंद्र यह पार्टी कहां पर थी? जरा देमेंदर को फोन लगाएं? क्यों नरे कल उसका बढदे था ना तो हम लोग भी उसे हैपी बढदे विश करेंगे क्या नुकसान है? बढदे तो कल था ना सर ठो क्या हुआ? हम लोग भी थोड़ा डांस कर लेंगे एक दिन लेट ही सही यह लगाए, यह लगाए. जाओ, लगाए? वो, वो, वो सर्में. ठीक है, याला, मैं लगाता हूँ. और टाइम लेते हूँ. देविंदर दे… यह क्या? तुम्हारे फोन बुक में देविंदर नाम का कोई आदमी है नी? नहीं? वही तू? नजाने कैसे डिलीट हो गया? कोई बात ने, मंजी. इलेक्ट्रोनिक आइटमें गडबड हो जाती है, यह न? वैसे आप पार्टी में गए तब फोन तो साथ में लेकर ही गए होंगे? हाँ सर, बिना फोन के तो मैं कहीं भी नहीं जाता? वही तो, फिर भी यह मोबाइल कंपनी वाले कह रहे हैं कि कल शाम को साथ और दस बजे के बीच आपका फोन पसंद नगर इलाके में था. यह पाँच किया? पता नहीं सर, टेक्निकल मिस्टेक हो सकती है, एलेक्ट्रोनिक आइटम है. सीसी टीवी कैमरा का नाम सुना है, वो भी एक एलेक्ट्रोनिक आइटम है. अच्छा? एमन जी, पसंद नगर के मोड पर जो सीसी टीवी कैमरा लगा है ना, उसमें कल रात को साड़े आठ बजे आपकी फोटो छप्पी है. मेरी फोटो? आँ, आपकी फोटो. क्यों कहते हैं पापे? मुझे याद नहीं आ रहा है से. कोई बात नहीं मन जी, कोई बात नहीं हम याद दिला देंगे आपको. आप पसंद नगर इसलिए गए थे. क्योंकि वहाँ पर आपकी सेक्रेटरी मुनिका का घर है. लेकिन मुनिका तुम मर चुकी है. मैं वहाँ क्यों जाँगा. क्योंकि मुनिका को तुम ने मारा था. मैं इसलिए! और तुम वहाँ सबूत चोरी करने के लिए गए थे. वह सबूत जो मुनिका को बिलाता तुमारे खिलाफ. करब शंका समझे? यूटे है. पुछाकु कहा है जिससे तुमने मुनिका का खून किया था? पोल खुल कुए तो ड्रामा कर रहा है सर? सब्सक्राइब! अटा! एमान! सब्सक्राइब! एमान! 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 सर, इसकी तबित तु वाकी खराब होगी? ले जो इसे, जल्दी हॉस्पिड़ ले जा। सब्सक्राइब! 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 यह अचानक इसे क्या हो गया? सर, केस तो अलमूस्ट शॉल हो गया था यह जाना तरवित के से खारा हो ने? अ ECB प्रद्व्धुमनी है सर, सर, प्रीजबी मालब कीजे, सर अलो, कौन बोल रहा है? सर, मैं डानी बात करो हुँ, सर सर, कुछ लोग मुझे मालना चाहते हैं, सर सर, अब जल्ली आजाएजिए, सर Danny, Danny, बताओ, कहां से बात कर रहे हो? क्या हुआ है, बताओ जल्ली अलो? अलो? अलो, Danny? अलो? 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 क्या है, सर? किसका फून था? वे, Danny नाम का आदमी था, मदद मांग रहा था, नमबर है 11923641 देखो, आड्रिस क्या है उसका क्या हवाद, वे उसक्ष क्या ड्रशया जलो! Danny? ड haveद घरोज़ू Danny? जैनी! जैनी! अब शित्व, विल्लाइट ओओ करुआ जा हो दो? जैने जाए, वो लगता है किसीने वने उजाओ करुआए हा? लिके तो, वे जाए, सभाल के लिए, सभाल के? जैनी, जैनुचिटार क्या हो? जैनी? ए, ज हो बदीटागा है? यह ठीज़ जाए, ढू प्स्टीए! झाल बदीटा को वेपिगाए जाए़खवभी लगता भीववश्चिटा जाएवश्चिए जाएवशचिपश्टा आप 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 लेका आप लेका टीप लागाती है बहुत मारा पिठा है वेचारे को अप इस पढ़ा बच्छा लगते है अभी जित काम करो तुम तरह चेक करो दिखो और कुछ मिलता है क्या है निकिल इस रव जाओ रड़ी टीप निकाले उसके आप लेकाले वाफ लेकाले है कर दाईए कर दो इस अब खुनी तक पहुंचेंगे किसे ना तो हमारे पास लाश है और ना ही कोई सबुद। अब दज्जिया उर चुकिये प्रेडी आज तक कोई भी गुनेगार हमारे हाथों से बचा नहीं है समझे अब देखे तक को बुला लो यहां पर कुछ नकुछ तो जरूर ढूनके निकालेगा वो इस राक में से पुर यह डैनी इस डैनी के बारे में अच्छी तरह से पूछता आज करो देखो क्या क्या करता था कहां कहां जाता था और किस किस से मिलता था कुछ पता चाला मैंने टेस्ट किया है यह एक कंप्रेस्ट वुड़ है एसी लकडी जिसका इस्तिमाल क्रिकेट के बैट यह होगी की स्टिक बनाने में काम आता है ओ इसका मतलब डैनी को क्रिकेट के बैट से मारा गया है एक बात आरा बिजीत यह बॉम भी कोई सीधा साथा बॉम नहीं था अच्छा किस चीज से बनाया गया यह बॉम वह से अमौनियम Gatrit उसमें बेंजोडियम ऑईल और ट्रीनियम एश को मिला करके यह खतरनाव बॉम बनाया गिया है अमौनियम Gatrit और बेंजोडियम ऑईल काफी सौस साच के बनाई गया यह बउम बहुती खतरनाव बॉम है और इस बॉमको एक बीमारी भी है वो किया? वो ये कि इस बॉबब को लेकर के ज्यादा दूर तक ट्रैवल नहीं किया जा सकता है क्यों सर? वो इसलिए फ्रेड़ी कि अगर इसे लेकर के ज्यादा दूर तक जाएंगे तो ट्रैवल की वज़े से मुवमेंट होगा बॉम हिलेगा तो फट जाएगा इसका मतलब वो बॉम डैनी के खर के आसपासी बनाया गया होगा सर अगरो लोग डैनी का खुन पहले ही कर चुके थे तो हम उन्हें बॉम रखने की जरौत क्या थी उन्हें गलत फ्रामी होगी कि ऐसा करके वो सारे सबूत मिटा देंगे और हम लोगों से बच जाएंगे और वो यह नहीं जानते कि CID रेगिस्तान में से भी सुई ठून सकती है सर ये रोहन है डैनी जिस घर में रहता था वो इसका है डैनी तुमारे घर में रहता था क्यों भड़े भी दिया था उसे नहीं सर डैनी बजपन से मेरा बहुत अच्छा फ्रेंड था इस शायर में उसके पास रहने का कोई ठीकाना भी नहीं था तो मैने उसे अपने साथ रख लिया जब यह सब हुआ तो तुम कहा थे हो दो-तिन दिन से मामहार था आज सुभा ही मैं घर लोटा अच्छा डैनी की किसी के साथ कोई दुष्मनी थी? डैनी की दुष्मनी? सर्थ, डैनी तो बहुत शरीफ और महंती लड़का था उसका कोई दुष्मन कैसे हो सकता है कोई तो दुष्मन था डैनी का कोई ऐसा दुष्मन जिसने डैनी को बॉम से उड़ा दिया मैं खुद भी हैरान हूं सर ना जाने डैनी कौन से चक्कर में फज गया था फज गया था? क्या मतलब? पता नहीं सर वो कुस दिनों से अजीब सा भी हीउ कर रहा था और तो उसे कॉलेज से भी सस्पेंट कर दिया गया था सस्पेंट कर दिया गया था? किसले? यह तो उसने मुझे भी नहीं बताया सर कोई बात नहीं तुम जा सकते हो लेकिन अगर ज़रूरत पड़े तो हम तुमें फिर से बुला लेंगे प्रड़ी? चलो अब जी देख काम करो सचिन और निखिल को डैनी के कॉलिज में भीज दो और उनसे कहो कि उपता लगा है किस वज़े से किस वज़े से डैनी कॉलिज से सस्पेंड किया गया था हाँ सर सर हेमन ने अपना गुना कबोल कर लिया है यह रहा वो चाको जिससे मॉनिका का खून हुआ था इस पे हेमन के उंग्लियों के निशान भी है वह बेरी कुल्ट चलो मॉनिका का केस सुसाल हो गया लेकिन यह डैनी यह डैनी का दुश्मन कौन है है कौन यह दुश्मन जिसने डैनी को बॉम से उड़ा दिया सर इस महले में अब बस यही एक आखरी बिल्डिंग बच्ची है और किसी जगे तो बॉम बनाने का सामान मिलाने बॉम बना तो यही कही है किस से मिलने आपको? हम लोग CID से हैं CID? यहाँ? आप यह पता के पिछले कुछ दिनों में यहाँ पे कुछ नए लोग आया हैं रहने के लिए साब पिछले छे मेने में तो यह कोई भी भी बिलट नहीं बिका है कोई नया किरायदार आया है? किरायदार? हाँ साब फिछले हपते ही दो नए किरायदार आये कौन कौन है? साब 504 में रीतेश और 101 में आसिस साब आये और सही वक्त पर आते जाते हैं लेकिन आसिस साब तुब जड़ बड़ है? हाँ साब पहले दिन से ही गड़ बड़ है मतलब? मतलब साब कि हमारी सोसाइटी में बेशलर को फिलेट तो मिलता नहीं है तो आसिस साब ने एग्रिमेंट में अपनी मा का फोटू ही चुपोगा दिया तर उनकी मा ऊंके साथ नहीं रहती है नहीं साब नुकी मातो नहीं रहती है लेकिन दो-तीन लड़के हैं जो हर वड़ फलेट में ही पड़ेख है कभी कभी तो रात को तीन मजे शराब पीकर आते हैं अब आप ही बता हो साब इतनी शरीफ सोसाइटी में यह साब अच्छा लगता है क्या अबी भी है वो लो लो घर में नहीं साब वो लो लो तो कल से बापस ही नहीं आए ठीक है जारा उनका अगर दिखा हू अच्छली डैनी ड्रग्स के दलदल में फास गया था डैनी ड्रग्स लेता था? पता नहीं कैसे ये गंदी लग गई उसे कुछ पता है आपको ये ड्रग्स उसे मिलते कहा से था लेकिन मैंने खुद उसे पकड़ा था कॉलेश के बात्रूम में हरोइन लेते हुए है सर हरोइन तो काफी महगी आती है और ये डैनी सीरे सादे मिल्ट ग्लास फैमिली के लड़का था जब कैसे वो कर सकता है? कोई तो जरिया था जहां से बहुत सारा पैसा आरा था उसके बास या पर उतने यगिन से कैसे कैसे क्योंकि पिछले कुस दिनों से उसका अदाज बदला हुआ था नहीं नहीं घाडियां, सोने की चेन, अंगूठियां ऐसा पहले नहीं था ऐसी कॉन सी लोटी लगई थी टेनी को? I really don't know, लेकिन जैसा कि उसके दोस्त कह रहे थे, वो एक कार खार इतने वाला था, वो भी बीस लाग की बीस लाग की कार? नहीं, एक कॉलेज बे पढ़ने वाला लड़का अपने दम पे बीस लाग की गाड़ी तो नहीं करीच सकता अशर हो सकता है ये पैसा उसके घरवालों ने दिया हुसा? नहीं, निकल, एक मिडल क्लास फैमिली इतना सारा पैसा कहां से लागी? इस डैनी के परिवार वालों से मिलते हैं लेकिन वो लोग तो पुना में रहते हैं पुना में रहते हैं पुना में आखी है आखा लोग नोग इस घर की तलाशील लेने वाले हैं तुम चुपच़ा वहां पर खड़े हो के सब देख सकते हो, एक है? यी, सर्याइज जा अजय खुछ एका मॉरोंाजद पुल आपस कि भीप मेंट सबस्क्तराई इसेँ इसेड़ों कि जुटेस। लड़ा, लेड़ा, लड़ाना करेओी वीबास आण दिए झाइ़ा, लेड़ाना करेओ़ मेंज़ा. कि अजिए इस आशिष ने पुरे घर को बॉम बनाने के फैक्टिरी बना दिये सरी एव बॉम का स्केच में लाई से उस रूम में से यह वही बॉम्ब है जट्णानी के घर में पटाना वाच मैं जी सर इस इसलों को पैजान सकते हो तो हाँ सर आशिष का सकेच बनवा सकते हो हाँ सर आशिष का सकता हो ठीक है एने प्रियो लेकी जा और हाँ इस घर के माली को भी फोन करा हो आप अपने बिटे डैनी को हर में ने कितने पैसे पैसे पेच्छते थे ते यहां तक कि नई गाड़ी भी खरिदने वाला था हूँ इसे ज्यादा देसे इतना इंकम नही है लेकिन कोलेज वाले तो कहा थे के डैनी आचानक बहुत पैसे कमाने लगा था नई शिर्ट नई घड़ी यहां तक कि नई गाड़ी भी खरीदने बाला था हूँ क्या पूले सर आप यह जो इसे बताये के डैनी बढ़ाई के साथ साथ कोई काम अगारा भी करता था थे ती म इस कंपणी का नाम मालो माला नहीं? डैनी की मंतली सेलरी क्या थे? 15,000 रुपए. और कोई लावन्स? ट्रेवल लावन्स दिया जाता है और अगर एंपलोई की परसनल कार हो तो पेट्रोल का खर्चा? तो मंतली सेलरी और एलावन्स पर कोई 20,000,000 की गाड़ी तो नहीं खरीच सकता ना? 20,000,000 की गाड़ी? किसके पासे 20,000,000 की गाड़ी? हाई नहीं, आने वाली थी. पर इसे पले डानी की माथ हो गए. मैं इस बारे में कुछ नहीं जानता सर. पर आपका कोई क्लाइंट डानी को रिष्वत तो नहीं दे जाता ना? यह आप क्या के रहे हैं, सर? हम तो इवेंट मैनेजमेंट कंपनी चलाते हैं, इसमें रिष्वत का क्या काम? तो हो सता है कि आपकी कंपनी के अकाउंट्स में कुछ खोटाला कर रहा हो? बिल्कुल नहीं, हमारे अकाउंट से अग्दम क्लियर हैं अफिस से नहीं, घर से नहीं तो इतना सारा पैसा डैनी के पास आ कहा से रहा था? अच्छा आपने आखरी पर कब देखा था डैनी को? कली देखा था कली देखा था कल व ओफिस में था? अफिस में पास मुंसी पलिटी के इवेंट था जो हमारी कम्मी ने और्गनाइज कर वाया था डैनी उसी के तैयारियों में जुटा वा था और ये इवेंट कितने बजे तक था? इवेंट तो रात आट नो बजे तक चला था मगर डैनी बीच में चला गया था बीच में चला गया था? डैनी अक्सर इवेंट बीच में चोड़के जाता है? नहीं कभी नहीं मुझे खुद काफी हरानी हुए कि वो इतना अन्प्रोफेशनल कैसे हो सकता है कोई तो वज़ा होगी उसके इवेंट से अचानक चले जाने के अच्छा उस इवेंट के रेकॉर्डिंग तो होगी नहीं? जी आज सुभा ही आईए अफ्रेडी क्या पता है चला फंक्शन के वीडियो से? कुछ पता नहीं चला सर साम उस फ्लैट में जो आशिष रहता था उसका इसकेच वाश्मन ने बनवा दिया है वे फ्लैट का माली कोन है अबजीट सार जबलभू में रहता है उसको फोन करवा दिया है शाम तक आता ही होगा एक मिर सार प्रेडी के पॉस करे क्या हुआ? यह बैग यह बैग तो सार दैनी के घर में था इसमें बॉम रखा वा था सार इसका मतलब पहले यह आदमी बैग लेकी इस फंक्षन में आया उसके बाद तैनी के घर पे चला गया एक मिनट यह आदमी यह आदमी भी मुझे जाना पहचाना सा लगता है अबजीत जाना पहचाना सा ही यह यह जरू कोई पुराना पापी है कर कौन है कौन यह है? येस येस इस से नाम शुरू होता है इसका इस से रेडी देखो इसे कितने लोग है अपने रेकॉर्ड में ये रहा सर शम्भू नाम है इसका येस शम्भू शम्भू सर इसमें लिखा इस शम्भू को शराब पीने की बड़ी बुरी लत है अक्सर शराब पीने ये क्लब S49 जाता है ये गड़ी देखिये Made in Italy पूरे दस हजार पूरे दस हजार रुपए नहीं बे दस हजार रुपए नहीं दस हजार डॉलर पूरे दस हजार डॉलर काभी मालदार आदमी लगते हैं हां तो इसमें कोई शाक है क्या ये कले की चेन देखी है पता है कितने तोले की है पांसी का फंदा कितने तोले का होता है पता है पता है तो किस से बात कर रहा है शम्भु भाहिया तू जानता है कि तू किस से बात कर रहा है तू मेरा नाम भी जानते हो कौन हो तुम दो गुंडे बदमाश प्यार से हमें C.I.D. अंकल कहते है C.I.D. अरे संदू भाहिया कहा जा रहा है काम से तू लिए बात नहीं करो गए सब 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 मैने कुछ नहीं किया सब कुछ नहीं किया वीस थारीको मिनिस्पाल्टी के फंक्शन में क्या करने गया था सब मुनसिपाल्टी सब सब सच्चन सब थे वार्ण वो में अर्ण जो तो पैचांते हो目 चुछ नहीं सब कौन है यह सब कौन है? वही जिसका कौन किया था तुमने? मैं चोओंगा सब खूनी नहीं हो सब जुट बोलने हो! तुम वहां उस फंक्षन में बॉंब लेके गयते बैग में डैनी ने तुमें देख लिए इसलिए माँ ड़ला उसे तुमने यह सब बोंब सब एक्षान खिद और शफे हो यह सब उसार है सब। वहां तो कह तरे ही एक्टिंग सच सच बोल क्या था.. सब। मैं तो उसके टूरी करने कहता सब.. यह बैग उसे का तो है यह डैनी का कीब इसका तबंग इसका यह डैनी का अ यह貸ाब साच बोला है? या साब मैं अपसे जूट क्यो बोलूँगा साब मतलब बॉंब तूने डैनी के घर पर नहीं रखा था नहीं साब यह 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 बैस्त मैंने चुराया था उसने मुझसे यह बैक छील लिया और यह थपड़ ही हमारा था अच्छा नेकल लेकर जाए दो हुआ सब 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 मैंन कुछ नहीं किसाब बॉंभ वाला बैक टैनी लेकर रहा था फंक्षन में जल क्या राता उसका दिमाग में सर मुझे तो बॉंब की स्पेलिंग तक नहीं आती मैं जबलपुर में आराम सा सो रह था अगर मुझे मालूम होता कि आशिष अतने वाला लफडा करने वाला है तो मैं फ्लाइट कभी सुद्गों देता है नहीं साब? अरे, आशिष को फ्लाइट देने से पहले उसका बैक्ग्राउंड चेक नहीं किया था क्या तुमने? जेखियेदा साब, ये अगर्मेंट और सुजाइडिये का इनसी लेटर है ये? ये आशिष है? हाँ साब, यही आशिष है क्या बात कर रहा है? साब ये आशिष है? डैनी आशिष है डैनी? कौन डैरी? सरी आशिष है जिसको मैंने फ्लाइट दिया था ये आशिष नहीं है डैनी है ये डैनी और इसी का खूल हुआ है, संज़े? सर ये डैनी है तो वर आशिष का हून है, सर? आशिष कौन है? मैं बताता हूं ये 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 आशिष है सर इसको तो मैंने कभी देखा है नहीं ये इसकेच तुमारे बिल्डिंग के वाच्मैन ने बनवाया, संज़े? सर मैंने इसको तभी फिलाट दिया ही नहीं इसका मतलब ही किये अभी जीत ये डैनी दुने गहरों से मिला हुआ था क्या सर, शम्भू ने भी यही बताया था वो बॉम वाला बैग उसने डैनी से चुड़ाया था सर, सर, स्केच वाले आदमी का पता चल गए अच्छा, कोँ ने? सर, इसका मैं आंद्रे और ये बहुत बहुत ड्रग पेडलर है अब सब साफ हो गया, सर इस डैनी को ड्रग्स की लगी होई थी और आंद्रे ने इस बात का फायदा उठाया और उसे फसालिया मगर उसने डैनी को मारा क्यों? इसका जवाब तो आंद्रे ही देगा, बिजीत उठाव इस आंद्रे को ठाई किलो का ताला लटका हुआ है, सर भाग्या लगता है एकड़ी स्यादतर मुझ्रीम घर के बाहर ताला लटका देते अगर अंदर अंदर काम को अंजाम देते बीचे जागे देखो कोई ऱस्ता है कि सर हाणिकल बेर इकट, हम लोग आते हैं, बीचे तरवासा है प्रेड़ी बंदी करवाओ पुरा घर कोट डालो सर अनिकल इदे के सर माय कॉड़् इससारे आत्यार यह द्रग डिलेर है कि आतंग वाधी? सर मुचे लिखता कुछ बहुत बड़ा होने वाला है ठीक है अतव निकिल इस अंद्रे की जनम कॉंडली निकालो कब से काम कर रहा है किस के साथ काम कर रहा है इसके जितने भी साथी डग पैडलनाट सा सब को उठाओ पुर्वी अंद्रे के फोन ने को चेक किया है? हाँ सर च्या पता चला सर एक नंबर है जिससे बार बार फोन आया है किसका नंबर है वो थोड़ी दिर में पता चल जाए गुड चलो चलिया चलो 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 चुप चलो खड़े हो जाओ सर ये सब ड्रक्स अप्ला करने वाले लोग हैं सर और ये है भीपू जो डैनी के कॉलेज में आंद्रे के साथ lässt का धंदा करता है मुझे जाने तो साफ अंद्रे का है? पता नहीं साब मैंने बुचा अंद्रे का है? सच भोल रहा हुं साब अंद्रे गायब हो गिया और उसका फोन भी नहीं लग रहा साब आतंगवादियों के साथ मिले हुए हो मैं तो से ड्रक्स बेचता हूं साब कौन से आतंगवादी ग्रूप के साथ मिले हो जल्दी बताओ साब मुझे फसाओ मत साब तेग विको तिमाद घुमा हुआ हुआ हम लोगों का देश का साथ कद्दारी साहेंगा नहीं हम लोग मैं देश का दुष्मन थोड़ी नहीं साब अच्छा मासूं बच्चों को ड्रक्स बेचता है देश के भविष्य को अंदेरे मेटा केल रहा हो देश बक्ति आएए तुबारा दुबारा ड्रक्स नहीं पेचूगा साब पुर्वे इसो नंबर दिखाँ इसका नंबर है ये 101023451 सर ये तो परचाती का नंबर है सर परचाती परचाती कौन है ये परचाती सर ये हमारे सप्लायर है सर यहीं हमें माल देता है बार के देशों से माल लेके आता है सर देखा है तुमने उसे हाँ सर तो उसका स्केच बनवाओ सर साब मेरे पास उसका फोटो है साब का है दिखा फोटो साब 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 ही है ये ये रहा कि ये परचाती है हाँ, सर हलो जी कहां पर आई यू शॉर थैंक्स सर, मुबाइल कमपनी वालों नमबर ट्रेस कलिया कहा पर रही है सर, राजा कॉलनी राजा कॉलनी तो ये परचाती राजा कॉलनी में है क्या ये देखो परचाती का मॉबाइल सौ मीटर की दूरी पे है इसी राजा कॉलनी में है कहीं आसपास ये मॉबाइल तो एक ही जगह पे चिपका हुआ है हिल्डून मी रहा है तो यही कहीं किसी बंगले में छुपाई ये परचाती है जहां पर आतंगवादियों ने अपना ड़ा बना रख सर विवेक, कुछ पता चला, कहां बना ये मिठाई हाँ सर, सत्रा नंबर के बंगलो में चलेबी, खीर, हल्वा, सब कुछ बनाया जा रहा है सब कुछ अरे विवेक, तुझे परचाती का पता ढूनने भेजाता है तु मिठाई की दुखान ढून के ला या रेड़ी, तुम्हें बार-वार, जोर-जोर से परचाती-परचाती क्या चिला रहे है शौरी स्वत्रा नंबर बंगलो, नहीं यह, सुर्ण सर, ओरा बंगलो नंबर 17 काफी सिक्योर्टी है बंगले के बाद विए परचाती काफी पास में है यह टार्गेट है बस, बंगलो नंबर 17 अट्याक कर दे क्या? यह, नहीं विए लोग मक्की नहीं आतंकवादी है पता नहीं कितने लोग है अंदर अट्याक करने से फ़ले प्लानिंग कर लेना अच्छा है दे, चलो पान खाते पान? अट्या, सुनो भई, उसमें पनार्सी पान लगाए जीज़ाब सुनो उसमें कत्था मतलगाए और चूना भी मतलगाए जीज़ाब अच्छा सुनो सुपारी भी मतलगाए क्या साब आप पान खा रहें या कोई काघस का टुकड़ा अगर इस पेबर के टुकड़े का तुम्हें पान सो रुपए में ले तो चलेगा पान सो रुपए लेकिन किसली है साब कि जो सत्रा नंबर बंगलो है किसका है इसका मालिक तो कभी नहीं दिखा फिर वे ये जो सेक्योर्डी वाले खड़े हैं यहां पान खाने तो आती हूंगे ना यही लोग बोले है कि कोई कपनों का वैपारी ए उसी का है कपडों का वैपारी है? हाहां कोई कोई राज नाम का है काफी लोग आते जाते होंगे जाते होंगे? दस एक कार हे जो एंदर बाहर आते जाती या और उसमें काले क्षीचे लगे हैं तो अंदर अबार कुछ दिखाई घा देता है तक इसे पर लगा, यहां नहीं आता है कि एली जेपान साब, सिफ पक्ता है, शुपारी तक नहीं है लोग किसी बाहर वाले को एंट्री देते ही नहीं है तो हम लोग अंदर गुसे कैसे है न अगबार लेता है न दूद कोई न कोई चीज तो ऐसी होगी जो बाहर से आती है कि अगया है, पहले तर तुझे कभी देखा नहीं कैसे देखो के साफ, इस इलागे में लाइट तो जाड़ी नहीं है किसले तो फिर आज कैसे चले गई आशा है, विजली जो है ना वीवी की तरह होती है जना से मूट खराब हुआ नहीं कि माई के चली जाती है कि अभी जादा टाइम पाथ प्थकर, जो भी गड़वर जल्दी से देख ज़िए देख लेटे हैं, बाहरे कैसे देखेंगे आंडर जाना पड़ेगा ना तर पस मूबाइल लेका है मॉबाइल पैसी बाते कर देंशाब, गरीब आदमी के पास कहा से मॉबाइल होगा तर चेक कर अजसे कर लेका अजसे कर लेका इसके गुट गुटी हो रही है अरे, खुछ नहीं है इसके पास गेट पो पहला आद भी देखाएं जिसके पाफ नोगे पोल निए एप जब दादा जी कहते हैं कि मोबाइल जो है अच्छा नहीं होता है इसलिए हम रखे नहीं है आप ही मतर खाशनी है वशे दूरजवन काड में रहते है अमारे दादा जी आप कभी आईये वहां के अपने खेट के गंडे को आपको बद अची अच्छी आप अच्छी अच् आप बच्पन से अच्छी अच्छी करता है अम तो यह बोला ने कुछ से बच्पन से हमें एलेक्टिशिटी में बड़ा शॉक था आप हमको बचा दीजे कि यह आपका बोड का है अभी अभी बना जीटे पूरा चलो दिखा तो हूँ जया बंगले के बाहर दो है अँग बंगले के चार है और बंगले के पीछे दो लोग है परशाती और आन्रे वो दिखे नहीं तो दीख में रहे शाद अंदर होना कितना बोलता है अवाई अधटिशिए अवाई आप स्विच्बोर्स बटाइजे कहां है जोड़े, वाइ, यह रापी जिलिगा मेड़, शेलवल अप्जा जल्दी कामपे, एल्ले, रग्य, हम जोड़े, थिलिए, पर शेलिए, पर किरम भाइनाने, आमजबे नहीं आरा है, पहनी बार करें, ओर्रा क्या जोड़े, पहनी बार करें, आज़े नहीं जाने कितने एलेक्ट्रिक बोर्ट खोल शिए हम लोर, यह तो हमारे वायांथ के खेल है, यह देख्या, प्रूज जोर का जटका लगा यहार यहार तो बिजली आरही है क्या बात कर दो यह है तो मतलब अंदर कुछ गवाड़ है अंदर भी कोई फ्यूज है क्या हम देख लेते हैं आपर अरे मैं अंदर जाना किसी का वे लाओड नहीं है अलाओ नहीं है तो फे सड़ो यहां पर ग हम जा रहे हैं अंदर जाते हैं तो दो मिनट पर ठीक कर देते हैं तो दो मिनट लगेंगे ना हाँ दो मिनट लगेंगे ना हाँ दो मिनट ठीक है चलो जा मैं अंदर जा रहा हूं हाँ त्यार रहे ना ओके यह रहा मंगर जल्दी करना हाँ अभी आ जाएगी अभी आजाए अलाइट उन करना है? ओके सोए इढ़ी गूधी आ गई ना रे सापास चला भी चल चल अरे नहीं सुनो यह लाइट गई क्यों थी वाइरिंग कर पड़ा है उससा चेक करना पड़ेगा ना आई साफ इसकी कोई जरुवत नहीं है चला भी अरे मुझे यहां पर दोदो मोबैल के सिंग्मेल मिल रहे हैं या दोदो मोबैल के? एसा कैसे हो रहता है यह पो नहीं यह बिजली वाला है इसके बास तो दूसरा मोबैल नहीं है अभी इसकी तो हमने खुद तलाश लिये मैं तो चोटा मोटा एलेक्ट्रिशियन? एलेक्ट्रिशन नहीं, सियाइडी इस्पेक्टर अप्चीत है मारदो इसे एट! सियाइडी का कुत्ता वह तो क्या हुआ? और इसके मेमाननवाजी तो कर लें पड़ेगी मेमाननवाजी तो तेरी सियाइडी करेगी सब के सब जाओगे ससुराद, सब के सब! लगता है इसके साथ ही कुत्तेजे सुनते-सुनते हाँ है जाओ बार जगर देखो, क्या हो रहा है? जाओ! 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 बखं़ और भॉल कोंधन ऑना आ आ इण। हाँ हाँ ते लुड़ ने चाँ बर्वाद कर देना चाहता था अच देश को ड़क से और आतववाद के तमाखों से तुमारे जैसे कितने आतंकवादी आया हो चले गए दरशाई हो गए सी आईडी के सामने तुम्हारी सबसे बड़ी गलती ये थी कि तुमने हमारी देश की तरफ गलत रादे से देखा जेश को इलाना के लिए बम की जुरूधती, कहां से लाते हैं पैसे, इसलिए ड्रग्स का धंदा शुरू किया और अमने काम को अंजाम देने के लिए तुमने टैनि को भासायाít उसे ड्रक्स की लदग वादी मगर जैसे ही टैनि को पता चला कि तुम आतंख वादी हो तो उसने तुमें मदद कर अए इंकार कर दिया क्योंकि उसे पता चल गआ था कि तुम लोग आतंकवादी हो और तुमने उसे भी मार दिया बेवकुफ थावा भाग जाता महाँ से बेवकुफ टैनी नहीं बेवकुफ तुम हो तुम जो हमारे देश के खिलाफ कुछ करने की सोचते भी हो अब सड़ते बैठना जेल में फासी तो तुमें होकरी रहेगी